दोस्तों, आज की इस नए वीडियो में मैं आपको यू मतलब WhatsApp की A to Z settings बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको पता भी हो तो मतलब उसमें से कुछ settings आपको पता हो सकती है, लेकिन अगर आपको सभी की सभी settings अगर जाननी हो तो मतलब इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा ज़रूर देखिए। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Technical Deep को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपनी WhatsApp सेटिंग whatsapp settings में जाना है। तो मतलब मैं अपनी WhatsApp settings में जाता हूँ तो आपको WhatsApp पर क्लिक करते ही मतलब यहाँ whatsapp settings में जाना है। आप जैसे ही settings में गए, यहाँ बहुत सारे मतलब settings आप देख सकते हैं, जैसे कि account, chats, notification, data and storage, uses, help, invite a friend. तो मैं आपको सारे की सारी settings यहाँ बता दूंगा। तो मतलब आपको फर्स्ट वाली settings पर क्लिक करना है, जैसे कि अकाउंट। आप अकाउंट में गए तो आपको फर्स्ट मतलब प्राइवेसी में क्लिक करना है। तो प्राइवेसी में क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं last seen, who can see my personal information. मतलब लास्ट सीन मतलब अगर आप ऑनलाइन होंगे, मतलब आप कब ऑनलाइन लास्ट थे वो यहाँ सीन बताएगा। तो दोस्तों मैंने नोबडी कर दिया, मतलब मेरा लास्ट सीन कोई भी नहीं देख सकता। अगर आप माय कॉन्टैक्ट्स करेंगे तो मतलब मेरे मोबाइल में जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं वो मतलब मेरा लास्ट सीन देख सकते हैं। और अगर एवरीवन मतलब अगर मैं मतलब मेरा नंबर किसी के भी पास अगर आ, सेव है तो वो भी मेरा लास्ट सीन यहाँ से देख सकता है। और उसके नीचे देख सकते हैं प्रोफाइल फ़ोटो। दोस्तों मतलब प्रोफाइल फ़ोटो आपकी WhatsApp की प्रोफाइल फ़ोटो कोई देख सकता है। तो यहाँ मतलब एवरीवन, माय कॉन्टैक्ट्स और नोबडी, जैसे कि ऊपर वाली settings में बता दिया था। जैसे एवरीवन मतलब हर कोई आपकी WhatsApp प्रोफाइल देख सकता है। तो माय कॉन्टैक्ट्स मतलब आपके जितने भी कॉन्टैक्ट्स होंगे आपके मोबाइल में वही लोग आपकी प्रोफाइल देख सकते हैं। और नोबडी मतलब आपकी प्रोफाइल कोई भी नहीं देख सकता। और दोस्तों उसके नीचे देख सकते हैं जैसे कि अबाउट। अबाउट मतलब जो आपने टेक्स्ट स्टेटस जो रखा है वो कौन देख सकता है, जैसे कि एवरीवन, माय कॉन्टैक्ट्स, नोबडी, जैसे कि सेम मैंने पहले ही बता दिया था। और दोस्तों सबसे खास बात यही है, जैसे कि आप स्टेटस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, ये स्टेटस मतलब आप जो वीडियो स्टेटस रखते हैं अपनी मोबाइल पर वो है। माय कॉन्टैक्ट्स मतलब मेरे ही कॉन्टैक्ट्स के लोग उस स्टेटस को देख सकेंगे। माय कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट मतलब ये दो नंबर की ऑप्शन है कि मतलब मेरे कॉन्टैक्ट्स के लोग नहीं देखेंगे। और ओनली शेयर विथ मतलब ये यही settings है कि आप किन लोगों को आपका WhatsApp स्टेटस दिखाना चाहते हैं। तो बस यही settings है।
और उसके नीचे देख सकते हैं जैसे कि रीड रिसिप्ट्स। दोस्तों ये settings बहुत इंपॉर्टेंट है। ये यही settings है कि अगर मतलब कोई दूसरा व्यक्ति आपको कोई भी मतलब चैट करता है तो अगर आपने उस चैट को सीन किया है मतलब देखा है, तो अगर आप मतलब रीड रिसिप्ट्स ऐसे इनेबल मतलब ऑफ करते हो तो मतलब वो ब्लू टिक नहीं दिखाई देगी। तो बस ये यही settings है। और उसके नीचे देख सकते हैं जैसे कि ग्रुप्स, मतलब आपको आ, ये settings बता दिया है आ, मतलब आपको कौन ग्रुप में ऐड कर सकता सकता है। मतलब आप एवरीवन अगर है तो मतलब आपको कोई भी अपने WhatsApp ग्रुप में ऐड कर सकता है। और देख सकते हैं माय कॉन्टैक्ट्स, फिर माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट, जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया था। और उसके नीचे देख सकते हैं जैसे कि लाइव लोकेशन, इस settings को मैंने मतलब चालू नहीं किया तो मैं आपको यहाँ नहीं दिखा सकता। तो उसके नीचे देख सकते हैं जैसे कि ब्लॉक्ड कॉन्टैक्ट्स, मतलब आपने जितने भी कॉन्टैक्ट्स ब्लॉक किए हैं वो सारे के सारे यहाँ दिखाई देंगे। आप देख सकते हैं मतलब मेरे 15 कॉन्टैक्ट्स यहाँ ब्लॉक है। तो उसके नीचे फिंगरप्रिंट लॉक, तो ये बहुत मतलब महत्वपूर्ण सेटिंग है। दोस्तों अगर आप अपने WhatsApp को लॉक लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से लॉक लगा सकते हैं या आप फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं। आप यहाँ टच करते ही आपको यहाँ दिखाई देगा confirm fingerprint, touch the fingerprint. मैं अगर मतलब मेरे मोबाइल के सेंसर को टच करता हूँ तो आप देख सकते हैं जैसे तो मतलब लॉक हो गया। तो यहाँ पूछ रहा है मतलब immediately after one minute, after thirty minutes, मतलब लॉक किस टाइम का लगाना है। तो आप देख सकते हैं मतलब मैं इमीडिएटली करता हूँ, मतलब ये लॉक एक्टिवेट हो गया है। और दोस्तों ये settings ख़त्म होने के बाद उसमें मतलब सिक्योरिटी की कुछ settings है, टू स्टेप वेरिफिकेशन है। अगर आपका कोई नंबर चेंज करना है, मतलब अगर आप अपने WhatsApp का नंबर चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि आपको नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करने के बाद मतलब आपका यहाँ ओल्ड नंबर जो भी है उसे डालना है, फिर यहाँ नया नंबर डालना है, यहाँ नया नंबर डालना है और नेक्स्ट करके आपको ओटीपी आएगा, बस वो ओटीपी डाल देना है तो आपका नंबर चेंज हो जाएगा। और उसके बाद रिक्वेस्ट अकाउंट्स कुछ करके settings है, तो रिक्वेस्ट अकाउंट्स मतलब इस settings का तो यूज़ नहीं किया। तो उसके बाद डिलीट माय अकाउंट, दोस्तों अगर आपका WhatsApp अकाउंट डिलीट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। आपको डिलीट माय अकाउंट पर क्लिक करते ही आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। और दोस्तों उसके बाद है चैट्स, तो मतलब आपकी सारी चैट्स की settings यहाँ ओपन होंगी। सबसे पहले आप देख सकते हैं जैसे कि थीम, आप मतलब लाइट थीम भी यूज़ कर सकते हैं या फिर डार्क थीम भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं अगर डार्क थीम ओके कर दिया तो ऐसा होगा।
और अगर लाइट थीम कर दिया तो मतलब ऐसा होगा। तो मतलब नाइट के लिए डार्क थीम ही बहुत अच्छी है। तो दोस्तों आप यहाँ से अपनी WhatsApp का प्रोफाइल मतलब सॉरी वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं। मतलब आप जो भी जिसको भी चैटिंग कर रहे हो मतलब उसमें वॉलपेपर आएगा। तो मैंने इंटर इज सेंड इसके लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाई है, तो आप वहाँ जाकर दोस्तों देख सकते हैं। और मीडिया विजिबिलिटी, फॉन्ट साइज़, अगर आप अपने फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से मतलब स्मॉल रखना है या फिर मीडियम या लार्ज, आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर आपको मतलब इस ऐप एप्लीकेशन की लैंग्वेज चेंज करनी है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ बहुत सारे लैंग्वेजेस देख सकते हैं। दोस्तों उसके बाद आता है चैट बैकअप। दोस्तों मतलब आपसे आपका चैट डिलीट हो गया है और अब आप अपने चैट को मतलब बैकअप करना चाहते हैं तो यहाँ से उस चैट को बैकअप कर सकते हैं। और उसके मतलब चैट हिस्ट्री, मतलब आप किन लोगों को चैट किए थे वो इसमें सारे के सारे आएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं जैसे कि एक्सपोर्ट चैट, अगर आप उस चैट को किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं या फिर मतलब गूगल ड्राइव पर भी शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं या फिर डिलीट ऑल चैट्स भी कर सकते हैं। तो ये settings हो गई। उसके बाद आती है नोटिफिकेशन की settings. नोटिफिकेशन की मतलब अगर आपको किसी ने मैसेज सेंड कर दिया या फिर ऐसी ही settings है, मतलब अगर मैसेज ग्रुप में सेंड कर दिया तो मतलब क्या आप वाइब्रेट रखना चाहते हैं या फिर कोई टोन रखना चाहते हैं, तो वही है। और ये है मतलब आप अपने WhatsApp कॉल को मतलब कुछ आ, कौन सी रिंगटोन सेट करना चाहते हैं, बस ये वही settings है। तो आप यहाँ से आ, इस settings को भी चेंज कर सकते हैं। और ये डाटा एंड स्टोरेज settings है, जैसे कि आप देख सकते हैं नेटवर्क यूजेस, स्टोरेज यूजेस और ऐसी ही settings है। और यहाँ आप देख सकते हैं मतलब ये आपको पूछेगा कि अगर आपका मोबाइल डाटा ऑन रहेगा तो मतलब फ़ोटोज़, ऑडियो इनमें से क्या मतलब ऑलरेडी डाउनलोड हो गया होगा। मतलब अगर आपका मोबाइल डाटा, मैं यहाँ अगर फ़ोटोज़ को क्लिक करता हूँ और ओके करता हूँ तो मतलब मैं अगर मेरा मोबाइल डाटा चालू है तो मुझे किसी ने अगर फ़ोटो भेज दिया तो ऑटोमेटिकली वो डाउनलोड हो जाएगा। तो बस ये ऐसे ही settings है। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं जैसे कि when connected to on WiFi, जैसे ही अगर आपका मोबाइल वाईफाई को कनेक्ट है तो मतलब आपने जो भी सिलेक्ट किया होगा वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा। और यह यह भी मतलब आपका अगर फ़ोन रोमिंग में है तो मतलब क्या आप सिलेक्ट करना चाहते हैं वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा। और अगर आपके पास मतलब डाटा कम है तो आप यहाँ से लो डाटा यूजेस भी एक्टिवेट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको WhatsApp से कोई हेल्प चाहिए तो आप यहाँ से भी उन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों और ये लास्ट settings देख सकते हैं जैसे कि इनवाइट अ फ्रेंड। दोस्तों इस settings में मतलब कुछ नहीं है। दोस्तों अगर आपका फ्रेंड अगर WhatsApp यूज़ नहीं करता तो आप यहाँ से उसे लिंक सेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों बस यही थी WhatsApp की सारी की सारी settings. दोस्तों अगर आपको पता नहीं है तो इस वीडियो को मतलब बहुत आपको इम्पोर्टेंट होने वाली है। दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगी। दोस्तों अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग नई वीडियो में।